मुंची प्रेम चंद की कहानी पत्नी से पती पत्नी से पती उस दौर का चित्रण है जब विदेशी निर्मित वस्तूओं का भारतिय घरों में अलाव बनाया जाता था भारत सरकार का एक अधिकारी जो अंग्रेजों की नकल करता है उसका जीवन तब बदल जाता है जब उसकी पत्नी उसके निर्देशों की बावजूद कॉंग्रेस पार्टी द्वारा आयोजित एक सार्वजनिक बैठक में जाती है फिर क्या होता है आईए सुनते हैं कथा कहानी काव्य में आपका स्वागत है मेरा नाम है मनीशा मिस्चर सेट को सभी हिंदुस्तानी चीजों से नफरत थी और उनकी सुन्दरी पत्नी गोदावरी को सभी विदेशी चीजों से चिड़ मगर धैर्य और विने भारत की देवियों का आभूशन हैं कोदावरी दिल पर हजार जब्र करके पती की लाई हुई विदेशी चीजों का व्यवार करती थी हलाकि भीतर ही भीतर उसका हृदय अपनी परवश्ता पर रोता था पहे जिस वक्त अपने चज़े पर खड़ी होकर सड़क पंडिगहा दोडाती और कितनी ही महिलाओं को खदर की साड़ी पहने गर्व से सिर उठाते चलते देखती तो उसके भीतर की वेदना एक ठंडी अहा बन कर निकल जाती थी उसे ऐसा मालूम होता था कि मुझसे ज़्यादा बदनसीब औरत संसार में नहीं है मैं अपने सुदेश वासियों की इतनी भी सेवा नहीं कर सकती शाम को मिस्टर सीट के आग्रह करने पर वेह कहीं मनुरंजन या सैर किरे जाती तो विदेशी कपड़े पहने वे निकलते शरम से उसकी गर्दन जुक जाती थी वेह पत्रों में महिलाओं के जोश भरे व्याख्यान पढ़ती तो उसकी आखे जगमगा उठती थोड़ी देर के लिए वे भूल जाती कि मैं यहां बंधनों में जकड़ी हुई हूँ होली का दिन था आट बजे रात का समय सुदेश के नाम पर बिके हुए अनुरागियों का जुलोस आकर मिस्टर सेट के मकान के सामने रुका और उसी चौड़े मैदान में विलाइती कपड़ों की होलियां लगाने की तैयारियां होनी लगी गुदावरी अपने कमरे में खिड़की पर खड़ी यह समारोहो देखा करती थी और दिल मसोस कर रहे जाती थी एक वह है जो यहों खुश-खुश आजादी के नशे, मतवाले, गर्व से सिर उठाए, खोली लगा रहे हैं और एक मैं हूँ कि पिंजडे में बंद पक्षी की तरह फड़़ा रही हूँ इन तीलियों को कैसे तोड़ दूँ? उसने कमरे में निगाह दोड़ाई सभी चीज़े विदेशी थी सुदेशी का एक सूद भी यहा न था यही चीज़े वहा जलाई जा रही थी और वही चीज़े यहां उसके हृदे में संचित गलानी कि भाती संदूकों में रखी हुई थी उसकी जी में एक लहर उठ रही थी कि इन चीजों को उठा कर उसी होली में डाल दे उसकी सारी कलानी और दुर्बलता जल कर भस्म हो जाए मगर पती की अप्रसनता के भया ने उसका हाथ पकड़ लिया सैसा मिस्टर सेट ने अंदर आकर कहा जरा इन सिर्फिरों को देखो कपड़े जला रहे हैं यह पागलपन, उनमाद और विद्रो नहीं तो और क्या है किसी ने सच कहा है हिंदूस्तानियों के ना अकल आई है ना आएगी कोई कल भी तो सीधी नहीं गुदावरी ने कहा तुम भी हिंदूस्तानी हो सेट ने गर्म होकर कहा हाँ, लेकिन मुझे हमेशा इसका खेद रहता है कि जैसे अभागे देश में क्यूं पैदा हुआ हूँ मैं नहीं चाहता कि कोई मुझे हिंदूस्तानी कहे या समझे कम से कम मैंने आचार, विहवार, वेश-भूशा, रीती-नीती, कर्म-वचन में कोई ऐसी बात नहीं रखी जिससे हमें कोई हिंदूस्तानी होने का कलंक लगाए पूछिए, जब हमें आठाने गज में बढ़िया कपड़ा मिलता है तो हम क्यों मूटा टाट खरीदें इस विशय में हरे को पूरी स्वाधीनता होनी चाहिए नजाने क्यों गवर्मेंट ने इन दुष्टों को यहां जमा होने दिया अगर मेरे हाथ में अधिकार होता तो सबों को जहनुम रसीद कर देता तब आटे दाल का भाव मालूम होता कुदावरी ने अपने शब्द में तीक्षन तिरसकार भर के कहा तुम्हें अपने भाईयों का जरा ख्याल नहीं आता भारत के सिवा और भी कोई देश है जिस पर किसी दूसरी जाती के शासन हो छोटे-छोटे राष्ट भी किसी दूसरी जाती के गुलाम बन कर नहीं रहना चाते क्या एक हिंदुस्तानी के लिए यह लज्जा की बात नहीं है कि वह अपने ही भाईयों के साथ अन्याय करे सेट ने भौहें चड़ा कर कहा मैं इन्हें अपना भाई नहीं समझता आकिर तुम्हें सरकार जो वेतन देती है वह इन्हीं की जेब से तो आता है क्या आध्यात्म का यही आशे है कि परमात्मा के विधानों का विरोध किया जाए जब यह मालूम है कि परमात्मा की इच्छा के विरोध एक पत्ती भी नहीं हिल सकती तो यह मुम्किन है कि यह इतना बड़ा देश परमात्मा की मर्जी बगैर अंग्रेजों के आधीन हो क्यों इन दिवानों को इतनी अकल नहीं आती कि जब तक परमात्मा की इच्छा ना होगी कोई अंग्रेजों का बाल भी बांका ना कर सकेगा तो फिर क्यों नौकरी करते हो परमात्मा की इच्छा होगी तो आप ही आप भोजन मिल जाएगा बिमार होते हो तो क्यूं तोड़े वैदे के घर जाते हो परमात्मा उन्हीं की मदद करता है जो अपनी मदद आप करते है पेशक करता है लेकिन अपने घर में आग लगा देना घर की चीजों को जला देना ऐसे काम हैं जिन्हें परमात्मा कभी पसंद नहीं कर सकता तो यहां की लोगों को चुपचा बैठे रहना चाहिए नहीं, रोना चाहिए इस तरहे रोना चाहिए जैसे बच्चे माता के दूद के लिए रोते हैं सहसा होली जली आग की शिखाएं आसमान से बाते करने लगी मानो स्वाधीन्ता की देवी अगनी वस्त रिधारन किये हुए आकाश के देवताओं से गले मिलने जा रही हो दीनानात ने खिड़की बंद कर दी उनके लिए यह द्रश्य भी असहिया था गोदावरी इस तरह खड़ी रही जैसे कोई गाय कसाई के खूटे पर खड़ी हो उसी वक्त किसी के गाने की आवाज आई बतन की देखिये तकदीर कब बदलती है गोदावरी के विशाद से भरेवे हृदे में एक चोट लगी उसने खिड़की खोल दी और नीचे की तरफ जाका खोली अब भी जल रही थी और एक अंधा लड़का अपनी खंजरी बजा कर गा रहा था बतन की देखिये तकदीर कब बदलती है वे खिड़की के सामने पहुँचा तो गोदावरी ने पुकारा ओ अंधे खड़ा रहे अंधा खड़ा हो गया गोदावरी ने संदुग खोला पर उसमें उसे एक पैसा मिला नोट और रुपे थे मगर अंधे फकीर को नोट या रुपे देने का सवाल ही न था पैसे अगर दो-चार मिल जाते तो वे इस वक्त जरूर दे देती वो शरम आ रही थी बहजरा देर तक पैसे को हात में लिए संशे में खड़ी रही तब अंधे को बुलाया और पैसा दे दिया अंधे ने कहा माता जी कुछ खाने को दीजिए आज दिन भर से कुछ नहीं खाया दिन भर मागता है, तब भी तुझे खाने को नहीं मिलता क्या करूं माता, कोई खाने को नहीं देता इस पैसे का चबैना लेकर खा ले खा लूँगा माता जी, भगवान आपको खुशी रखे अब यहीं सोता हूँ दूसरे दिन प्राते काल कॉंग्रेस की तरफ से एक आम जलसा हुआ मिस्टर सेट ने विलायती टूथ पाउडर, विलायती बुश से दांतों पर मला विलायती सावों से नहाया, विलायती चाय, विलायती प्यालियों में पी विलायती बिस्कुट, विलायती मक्षन के साथ खाया, विलायती दूद पिया फिर विलायती सूट धारन करके विलायती सिंगार मुँ में दबाकर घर से निकले और अपनी मोटर साइकल पर बैठ कर फ्लावर शो देखने चले गए गुदावरी को रात भर नीन नहीं आई थी दुराशा और पराजय की कठन यंत्रना किसी कोड़े की तरह उसके हृदय पर पड़ रही थी ऐसा मालूम होता था कि उसके कंठ में कोई कड़वी चीज अटक गई है मिस्टर सेट को अपने प्रभाव में लाने की उसने वह सब योजनाई की जो एक रमनी कर सकती है पर उस भले आत्मी पर उसके सारे हाव भाव मृदु मुसकान और वानी विलास का कोई असर ना हुआ खुद तो सुदेशी वस्तरों के वेवार करने पर क्या राजी होते गोदावरी के लिए एक खदर की साड़ी लाने पर भी सहमत ना हुए यहां तक की गोदावरी ने उनसे कभी कोई चीज ना मांगने की कसम खाली प्रोध और गलानी ने उसकी सदभावना को इस तरहे विक्रत कर दिया जैसे कोई मैली वस्तो निर्मल जल को दूशित कर देती है उसने सोचा जब यह मेरी इतनी सी बात नहीं मान सकते तब फिर क्या मैं इनके इशारों पर चलूँ क्यों इनकी इच्छाओं की लॉंडी बनी रहूं मैंने इनके हाथ कुछ अपनी आत्मा नहीं बेची है अगर आज ये चोरी या गबन करें तो क्या मैं सजा पाऊंगी उसकी सजा ये खुद छेलेंगे उसका अपराद इनके उपर होगा इन्हें अपने कर्म और वचन का अख्तियार है तो मुझे अपने कर्म और वचन का अख्तियार यह अपनी सरकार की गुलामी करें अंग्रेजों की चौकट पर नाक रगड़ें मुझे क्या गर्ज है कि उसमें उनका सहीयोग करूं जिसमें आत्मा भिमान नहीं, जिसने अपने को स्वार्थ के हाथों बेच दिया, उसके प्रति अगर मेरे मन में भक्ती ना हो, तो मेरा दोश नहीं यह नौकर है या गुलाम? नौकरी और गुलामी में अंतर है नौकर कुछ नियमों के आधिन अपना निर्दिष्ट काम करता है यह नियम, स्वामी और सेवक दोनों पर ही लागो होते हैं स्वामी अगर अपमान करे, अब शब्द कहे तो नौकर उसको सेहन करने के लिए मजबूर नहीं गुलाम के लिए कोई शर्त नहीं उसकी देह गुलामी पीछे होती है मांची गुलामी पहले ही हो जाती है सरकार ने इनसे कब कहा है कि देशी चीजें ना खरीदो सरकारी टिक्टों तक पर शब्द लिखे होते हैं सो देशी चीजें खरीदो इससे विदित है कि सरकार देशी चीजों का निशेद नहीं करती फिर भी यह महाशे सुर्खरू बनने की फिक्र में सरकार से भी दो अंगुल आगे बढ़ना चाहते है मिस्टर सेट ने कुछ छेपते हुए कहा कल न फ्लावर शो देखने चलोगी गुदावरी ने विरक्तमन से कहा नहीं बहुत अच्छा तमाशा है मैं कॉंग्रेस के जलसे में जा रही हूँ मिस्टर सेट के उपर यदि छत गिर पड़ी होती या उन्होंने बिजली का तार हाथ से पकड़ लिया होता तो भी वहतने बदहवास ना होते आखे फाड़ कर बोले तुम कॉंग्रेस के जलसे में जाओगी हाँ जरूर चाओगी मैं नहीं चाहता कि तुम वहां जाओ अगर तुम मेरी परवार नहीं करते तो मेरा धर्म नहीं कि तुमारी हर एक बात का हर एक आग्या का पालन करूँ मिस्टर सेट ने आखों में विश भर कर कहा नतीजा बुरा होगा गुदावरी मानो तलवार के सामने चाती खोल कर बोली इसकी चिंता नहीं तुम किसी के इश्वर नहीं हो मिस्टर सेट खूब गरम पड़े धमकिया दी आखिरकार मुँ फेर कर लेटे रहे प्रातयकाल फ्लावर शो जाते समय भी उन्होंने गुदावरी से कुछ न कहा गुदावरी जिस समय कॉंग्रिस के जलसे में पहुँची तो कई हजार मर्दों और और औरतों का जमाव था मंत्री ने चंदे की अपिल की थी और कुछ लोग चंदा दे रहे थे कुदावरी उस जगह खड़ी हो गई जहां और इस्तरियां जमा थी और देखने लगी कि लोग क्या देते हैं अधिकांश लोग दो-दो-चार-चार आना ही दे रहे थे वहां ऐसा धनवान था ही कौन उसने अपनी जेब रटोली तो एक रुपया निकला उसने समझा यह काफी है इसी इंतजार में थी कि जोली उसके सामने आवे तो उसमें डाल दू सहसा वही अंधा लड़का जिसे कि उसने पैसा दिया था नजाने किधर से आ गया और जियों ही चंदे की जोली उसके सामने पहुँची उसने उसमें कुछ डाल दिया सबकी आखे उसकी तरफ उट गई सबको कुतुहल हो रहा था कि अंधे ने क्या दिया कहीं एक आद पैसा मिल गया होगा दिन भर गला फाड़ता है तब भी तो उस बिचारे को रोटी नहीं मिलती अगर यही गाना पिश्वाज और साज के साथ किसी मैफिल में होता तो रुपए बरहसते लेकिन सडक पर गाने वाले अंधे की कौन परवा करता है जोली में पैसा डाल कर अंधा वहां से चल दिया और कुछ दूर जाकर गाने लगा बतन की देखिये तकदीर कब बदलती है सभापती ने कहा बित्रों देखिए यह वह पैसा है जो एक गरीब अंधा लड़का इस जोली में डाल गया है मेरी आखों में इस एक पैसे की कीमत किसी अमीर के एक हजार रुपए से कम नहीं शायद यही इस गरीब की सारी बिसाथ होगी जब ऐसे गरीबों की सहनुभूती हमारे साथ है तो मुझे सत्य की विजे में संधे नहीं मालूम होता हमारे यहां क्यों इतने फकीर दिखाई देते हैं या तो इसलिए कि समाज में इने कोई काम नहीं मिलता या दरिद्रिता से पैदा हुई बिमारियों के कारण यह अब इस योग्य ही नहीं रहे हैं कि कुछ काम करें या बिक्षा वृत्ती ने इनमें कोई सामर्थे ही नहीं छोड़ी सुराजे के सिवाइन गरीबों का बुद्धार कौन कर सकता है देखे वह गा रहा है बतन की देखिये तकदीर कब बदलती है इस पीडित फिदय में कितना उत्सर्ग क्या अब भी कोई संदहे कर सकता है कि हम किसकी आवाज है पैसा उपर उठा कर आप में कौन इस रत्न को खरीच सकता है गोदावरी के मन में जिक्यासा हुई क्या यह वही पैसा तो नहीं है जो रात मैंने उसे दिया था क्या उसने सच मुच रात को कुछ नहीं खाया उसने समीब से पैसे को जाकर देखा जो मेज पर रखा दिया गया था उसका रिदै धक से हो गया यह वही घिसा हुआ पैसा था उस अंधे की दशा उसके त्याग का इस्मरंड करके गुदावरी अनुरक्त हो उठी कांपते हुए स्वर में बोली मुझे आप ये पैसा दे दीजिए मैं पांच रुपे दूँगी सभापती ने कहा यह बहन इस पैसे के दाम पांच रुपे दे रही हैं दूसरी हवाज आई दस रुपे तीसरी हवाज आई तीस रुपे गुदावरी ने इस अंतिम व्यक्ति की और देखा उसके मुख पर आत्मा भिमान जलक रहा था मानुक कह रहा हो कि यहां कौन है जो मेरी बराबरी कर सके गुदावरी के मन में इस परधा का भाव जाग उठा चाहे कुछ हो जाए इसके हाथ में यह पैसा ना जाए समझता है इसने बीस रुपे क्या कह दिये सारे संसार का मूल ले लिया गुदावरी ने कहा चालीस रुपे उस पुरुष ने तुरंत कहा पचास रुपे हजारों आखे गुदावरी की और उठ गई मानुक कह रही हो अब की आप ही हमारी लाज रखिए गुदावरी ने उस आदमी की और देखकर धमकी से मिले हुए स्वर में कहा सार रुपे दनी आदमी ने भी तुरंत कहा एक सो बीस रुपे लोगों की चहरी पर हवाईया उड़ने लगी समझ गए इसी के हाथ विजे रही निराश आँकों से गुदावरी की और ताकने लगे मगर जो ही गुदावरी के मुझे निकला डेर सो की चारो तरफ तालिया पढ़ने लगी मानो किसी दंगल के दर्शक अपने पहलवान की विजे पर मतवाले हो गए हो उस आदमी ने फिर कहा पौने दो सो गुदावरी बोली दो सो फिर चारो तरफ से तालिया पढ़ी पतिद्वन्दी ने अब मैदान से हट जाने में ही अपनी कुशल समझी गुदावरी विजे के गर्व पर नम्रता का परदा डाले हुए खड़ी थी और हजारों शुबकाम नए उस पर फूलों की तरह बरस रही थी जब लोगों को मालूम हुआ कि है देवी मिस्टर सेट की बीवी है तो उन्हें इर्शा में आनंद के साथ उस पर दया भी आई मिस्टर सेट अभी फ्लावर शो में ही थे कि एक पुलिस के अफसर ने उन्हें यह घातक समवाद सुनाया मिस्टर सेट सकते में पड़ गए मानो सारी देहे शूनने पड़ गई हो फिर दोनों मुठियां बांधली दात पीसे, होट चबाए और उसी वक्त घर चले उनकी मोटर साइकल कभी इतनी तेज न चली थी घर में कदम रखते ही उन्होंने चिंगारियां भरी आँखों से देखते हुए कहा क्या तुम मेरे मुँ में कालिक पुतवाना चाहती हो गोदावरी ने शांद भाव से कहा कुछ मुँ से भी तो कहो ये गालियां ही दिये जाओगे तुम्हारे मुँ में कालिक लगेगी तो क्या मेरे मुँ में न लगेगी तुम्हारी जड़ खुदेगी तो मेरे लिए दूसरा कौन सा सहारा है सारे शहर में तूफान मचा हुआ है तुमने मेरे लिए रुपे दिये क्यों गुदावरी ने उसी शांत भाव से कहा, इसलिए कि मैं उसे अपना ही रुपया समझती हूँ, मिस्टर सेट दात किटकिटा कर बोले, हर्गिस नहीं, तुम्हें मेरा रुपया खर्च करने का कोई हक नहीं है, बिल्कुल गलत, तुम्हारे खर्च करने का तुम्हें जितना अ इस पर फ्हेंका कि वह लुडखता हुआ, जमीन पर गिर पड़ा, और बोले, मुझे तुम्हारी अकल पर अफसोस आता है, जानती हो तुम्हारी इस उद्दंड तागा क्या नतीजा होगा, मुझसे जवाब तलब हो जाएगा, बतलाओ, क्या जवाब दूँगा, जब यह जाहिर है कि अंग्रेश सरकार से दुश्मनी कर रही है, तो कॉंग्रेश की मदद करना सरकार के साथ दुश्मनी करनी है, तुमने तो नहीं की कॉंग्रेश की मदद, तुमने तो की, इसकी सजा मुझे मिलेगी या तुम्हे, अगर मैं चोरी करूँ तो क्या तुम जेल सरकारी नौकर के लिए चोरी या डाके से भी बुरा है। मैंने ये नहीं समझा था। अगर तुमने ये नहीं समझा था तो तुम्हारी ही बुद्धी का भ्रहम था। रोज अख़वारों में देखती हो, फिर भी मुझसे पूछती हो। एक कॉंग्रेसी का आदम ही प्लैटफॉर्म पर बोलने खड़ा होता है तो बीसियों सादे कपड़े वाले पुलिस अफसर उसकी रिपोर्ट लेने बैट जाते हैं। कॉंग्रेस के सरगनाओं के पीछे कई-कई मुख़विर लगा दिये जाते हैं, जिनका काम यही है कि उन पर कड़ी निगहा रखें। चोरों के साथ तो इतनी सक्ती कभी नहीं की जाती। इसी लिए हजारों चोरियां और डाके और खोन रोज होते रहते हैं, किसी का कुछ पता नहीं चलता, न पुलिस वाले इसकी परवाह करते हैं। मगर पुलिस को जिस मामले में राजनीती की गंध भी आ जाती है, फिर देखो पुलिस की मुस्तेदी। इंस्पेक्टर जनरल से लेकर कॉंस्टेबल तक एडियों तक का जोर लगाते हैं। सरकार को चोरों से भै नहीं। चोर सरकार पर चोट नहीं करता। कॉंगरेस सरकार को अख्तियार पर हमला करती है, इसलिए सरकार भी अपनी रक्षा के लिए अपने अख्तियार से काम लेती है। यह तो प्रकर्ती का नियम है। मिस्टर सेट आज दफतर चले तो उनके कदम पीछे रह जाते थे। नजाने आज वहां क्या हाल हो। रोज की तरहे दफतर में पहुँचकर उन्होंने चपरासियों को डांटा नहीं, कलरकों पर रॉब नहीं जमाया, चुपके से जाकर कुर्सी पर बैठ गए। ऐसा मालूम होता था, कोई तलवार सिर प लटक रही है। सहाब की मोटर की आवाज सुनते ही उनकी प्राण सुख गए। रोज वह अपने कमरे में बैठे रहते थे। जब सहाब आकर बैठ जाते थे तब आदे घंटे के बाद मिसलें लेकर पहुँचते थे। आज वह बारामदे में खड़े थे। सहाब उतरे तो जुक कर उन्होंने सलाम किया, मगर सहाब ने मूँ फेर लिया। लेकिन वह हमत नहीं हारे। आगे बढ़कर परदा हटा दिया। सहाब कमरे में गए तो सेट सहाब ने पंखा खोल दिया, मगर जान सूखी जाती थी कि देखें कब सिर पर तलवार गिरती है। सहाब जों ही कुर्सी पर बैठे, सेट ने लपक कर सिगार केस और दिया सलाई मेज पर रख दी। एक आ एक ऐसा मालुम हुआ मानो आसमान फट गया हो, सहाब गरज रहे थे, तुम दगाबाज आदमी हो। सेट ने इस तरह सहाब की तरफ देखा जैसे उनका मतलब नहीं समझे, सहाब ने फिर गरज कर कहा, तुम दगाबाज आदमी हो। मिस्टर सेट का खून गरम होटा, बोले, मेरा तो खयाल है कि मुझसे बड़ा राजभक्त इस तेश में न होगा, तुम नमक हराम आदमी है, मिस्टर सेट के चहरे पर सुर्खी आई, आप व्यर्थी अपनी जबान खराब कर रहे हैं, तुम शैतान आदमी है, मिस्टर सेट की आँखों में सुर्खी आई, आप मेरी बेज़ती कर रहे हैं, ऐसी बातें सुनने की मुझे आदत नहीं है, चुप रहो, यू बलडी, तुम को सरकार पांसो रुपे इसलिए नहीं देता, कि तुम अपने वाइफ के हाथ से कॉंग्रेस का चंदा दिलवाए, तुम को इसलि और शो देखने गया था, जहां मिस्टर फ्रॉक का गुलदस्ता पांच रुपे में लिया, वहां से लोटा, तुम मुझे यह ख़बर मिली, ओ, तुम हमको बेवकूफ बनाता है, यह बात अगनी शीला की भाती, चौही साहब के मस्तिश्क में घुसी, उनके मिजाज का पा बड़े रईस नजराना देते हैं, उन्ही को कोई बेवकूफ बनाए, उसके लिए वह असहिया था, रुल उठा कर दोड़ा, लेकिन मिस्टर सेट भी मजबूत आदमी थे, यो वह हर तरह की खुशामत किया करते थे, लेकिन यह पांस भी कार ना कर सके, उन्होंने रूल का तो हाथ पर लिया, लेकिन एक डग आगे बढ़कर ऐसा घूंसा साहब के मूँ पर रसीद किया कि साहब की आँखों के सामने अंधेरा चा गया, वह इस मुश्टी प्रहार के लिए तयार न थे, उन्हें कई बार इसका अनुभव हो चुका था कि नेटिव बहुत शांत, द इसे कैसे नीचा दिखाऊं, मिस्टर सेट भी अपने कमरे में आकर इस परिस्तिती पर विचार करने लगे, उन्हें बिलकुल खेद न था, बलकि वह अपने साहस पर प्रसंद थे, इसकी बदमाशी तो देखो, कि मुझ पर रूल चला दिया, जितना दबता था, उतना ही द वड़ेगा, यह सब कुछ गुदावरी के कारण हो रहा है, बेज़ती तो हो ही गई, अब रोटियों को भी मोहताज होना पड़ेगा, मुझ से तो कोई पूछेगा भी नहीं, बरखास्तगी का परवाना आ जाएगा, अपील कहां होगी, सेक्रेटरी है हिंदुस्तानी, मग पर अंग्रेजों के गुलाम, गुदावरी के चंदे का हाल सुनते ही उन्हें जूड़ी चढ़ा जाएगी, न्याएकी किसी से आशा नहीं, अब यहां से निकल जाने में ही कुशल है, उन्होंने तुरंत एक स्थीफा लिखा और सहब के पास भीज दिया, सहब ने उस पर देख दिया, बरखास्त, दुपहर को जब मिस्टर सेट मू लटकाए हुए घर पहुँचे तो गुदावरी ने पूछा, आज जल्दी कैसे आ गए, मिस्टर सेट देखती हुई आखों से देख कर बोले, जिस बात पर लगी थी वह हो गई, अब रो सिर पर हाथ रखे, कि क्या जल्दी थी, और क्या सिर के बाल नुचवाता, तुम्हारा यही हाल है, तो आज नहीं तो कल, अलग होना ही पड़ता, खेर, जो हुआ अच्छा ही हुआ, आज से तुम भी कॉंग्रिस में शरीक हो जाओ, सेट ने होट चबा कर कहा, लजाओगी तो नहीं, उपर से खाओ पर नमक चड़कती हो, लजाओं क्यों, मैं तो खोश हूँ कि तुम्हारी बेडियां कट गई, आखिर कुछ सोचा है काम कैसे चलेगा, सब सोच लिया है, मैं चला कर दिखा दूगी, हाँ, मैं जो कुछ कहूं वह तुम किये जाना, अब तक मैं तुम्हारे इशारे चलती थी, अब से तुम मेरे इशारे पर चलना, मैं तुमसे किसी बात की शिकायत ना करती थी, तुम जो कुछ खिलाते थे, खाती थी, जो कुछ पहनाते थे, पहनती थी, महल में रखते, महल में रहती, जोपड़ी में रखते, जोपड़ी में रहती, उसी तरहे तुम भी रहो वही उचा है, आज तक तुम मेरे पती थे, आज से मैं तुम्हारा पती हूँ, सेट जी उसकी और स्नेहे की आँखों से देख कर हस पड़े हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद, आपको ये कहानी कैसी लगी हमें नीचे कॉमेंट बॉक्स में बताएं आपके कॉमेंट्स और लाइक हमें प्रोथसाहित करते हैं और इससे चैनल की भी मदद होती है अपने दोस्तों और परिवार के साथ कहानिया शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ में बैल आइकन दबाना न भूलें इससे हमारे अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलेंगे